श्रीरादे, बोलो रादारानी सरकार की जय, माग महास महातम की जय, चलिए चलते हैं प्रभु के प्रियमास और प्रभु की अजबुत लेला का वर्णन सुननें श्रीरादे, बगवान श्रीहरी के प्रियमास माग मास की अनंत मंगल कामनाओं के साथ माग महातम का पहला अध्याए बगवान श्रीगनेश के नाम के साथ आरंभ करते हैं अथ श्रीपद्म पुराणांतर गतह माग मास महातमाए नारायनम नमस्क्रत्यम नरम्चेव नरोतमम देवी सरस्वती जय ततो जय मुदीर येत अर्थात सारे संसार के करता भगवान श्रीहरी विश्नो माता लक्ष्मी देवी सरस्वती और दीव गुरू प्रस्पत जी के चर्ण कमलों में नमस्कार करके मैं इस माग मास महातम के वर्णन को आरंभ करती हूँ एक समय की बात है कि श्री सूथ जी ने अपने गुरू श्री वेद व्यास्ची से कहा हे गुरू देव क्रिपा करके आप मुझे माग मास के महातम का वर्णन करिये क्योंकि मैं आपका शिश्य हूँ व्यास्ची कहने लगे रगवंश के राजा दिलेप एक समय यग इसनान के पश्चात सुन्दर वस्त्र आभुशन पहन कर शिकार की सामिक्री से युप्त कवच्च तिस्शो भाई मान होकर अपने सिपाईयों के साथ जंगल में शिकार खेलने के लिए गए जैसे ही वह अपने नगर से बाहर निकले उनके सिपाही जंगल में शिकार के लिए म्रग, व्याग, सिंग, आधि जंतियों की तलाश में इधर-उदर फिरने लगे उस समय वन में वनिस्थली अत्यंत शोभाई मान प्रतीत हो रही थी वन में व्रक्षियों पर पक्षी कल्रव कर रहे थे, मूर नाच रहे थे, म्रगों के जंड इधर-उदर फिर रहे थे और गीदर अपने भैंकर गरजना मचा रहे थे किसी-किसी इस्थान पर गैनों का समो हाथियों के समान मस्त होकर गूम रहा था और कहीं-कहीं कटोरों में बैठे उल्लू अपने आवाज की भैयानक गरजना कर रहे थे कहीं-कहीं सिंगों के पदों के निशान के साथ घायल म्रगों से रख्त की भूमी लाल हो रही थी दोच से भरी थनों वाली सुन्दर भैसे घुम रही थी हरी भरी लताएं वन की शोभा आयमान स्थिती को और जाधा शोभा प्रदान कर रही थी बड़े बड़े पेड उन पेड़ों पर बड़े बड़े अजगर और सापों की केचुलियां पड़ी थी उसी समय राजा के सिपाही के बाजे की आवाज सुनकर एक म्रग वनमे से निकल कर तेजी से डर कर भागने लगा और बड़े बड़े चोकडियां भरता हुआ राजा के सामने से निकला जैसे ही राजा दिलीप ने उसे देखा अपना घोड़ा उसके पीछे दोड़ाया परन्तु म्रग अपनी पूई शक्ती से भागने लगा म्रग काटेदार व्रक्षों के एक जंगल में घुज गया और अचानक से राजा भी उसी जंगल में प्रवेश कर गये परन्तु दूर जाकर म्रग राजा की द्रस्ती से ओजल हो गया और कहीं निकल गया राजा निर्जन वर्ण में अपने सैनिकों के साथ प्यास के मारे अती दुखी हो गए दो पहर के समय अत्याधिक मार्क पर चलने से सैनिक भी ठक चुके थे और गोडे भी तथा कदिथा की गए थे कुछ देर पश्चार राजा ने पास में ही एक बड़ा सुन्दर बड़ा सा सरोवर देखा जिसकी किनारे पर घनी व्रक्षे थे इसका जल सज्जनों के हिर्दय की समान पवित्र था सरोवर का जल लहरों से खेलता हुआ बड़ा सुन्दर प्रतीत हो रहा था जल में अनेक प्रकार के जीवजन्तु मचलिया आजी सुशंदधा से इधर उधर घूम फिर रहे थे और वहीं दुस्टों के समान निर्दय चित्त वाले मगर मच भी पड़े हुए थे जो किसी लोभी के समान घर में सिमाल की भाती पड़े हुए थे जैसे कि विपत्ती में घिरे हुए लोगों के दुखों को हरने वाले दानी पुरुष के समान यह सरोवर अपने जल से सभी को सुखी करता था जैसे चालाग के दुख को मेग हरता है इस सरोवर को देख कर वैसे ही राजा की ठकावट दूर हो गई रात्री को राजा ने वहीं विश्राम किया और सैनिक पहरा देने लगे चारो तरफ फैल गए रात के अंतिन समय में श्यूकरों के एक जुन्ड ने आकर पानी पिया सरोवर में और कमल के जुन्ड के पास आए तब शिकारियों ने सावधानों कर श्यूकरों पर आक्रमन कर दिया और उनको मार कर प्रत्वी पर गिरा दिया उस समय शिकारी कोला हल करते हुए बड़ी प्रसंटा के साथ राजा के पास गए और राजा प्रभात होता देखकर उनके साथ अपनी नगरी को चल पड़े रास्ते में राजा ने एक तपस्यू के दर्शन किये जिनका शरीर तपस्या और नियम के कारण एकदम सूप गया था जो म्रक शाला और वलकल पहने हुए थे राजा ने ऐसे घोर तपस्यू को देखकर आश्यर प्रकट किया और नतमस्तव होकर प्रनाम किया हाथ जोड़कर राजा खड़े हो गए तपस्यू ने राजा को कहा हे राजन इस पुन्य शुव माग में इस सरोबर को छोड़कर तुम यहां से जाने की इक्षा करते हो तप राजा कहने लगे हे माहत्मन मैं तो माग मास के इस नान फल्क के विशे में कुछ भी नहीं जानता क्रपया आप विस्तार पुरवक मुझे बताईए इतनी पद्मपुराणा नुसार प्रथम अध्याय समाप्त मिलते हैं आप सभी से अगले तुद्य अध्याय में श्री राजे ही